नमस्कार, NEXT9news आप देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ नेहा। महाराष्ट्र में जारी सियासी संग्राम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया तो दूसरी तरफ शिवसेना और बीजेपी के बीच जुबानी जंग तेज है। भाजपा अध्यक्ष jp nadda ने एक कार्यक्रम में अपना बयान दिया कि शिवसेना सहित क्षेत्रीय पार्टियां खत्म हो जाएंगी और देश में केवल भाजपा ही रहेगी। नड्डा के इस बयान पर शिवसेना ने पलटवार किया है। मुखपत्र सामना में शिवसेना ने कहा कि बाला साहेब के नाम पर ही आज आप महाराष्ट्र में तर गए। बीजेपी चीफ jp nadda के बयान को लेकर शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना के जरिए निशाना साधा है। शिवसेना ने नड्डा के बयान को अहंकार और घमंड से भरा बताया है। साथ ही कहा कि शिवसेना को खत्म करने निकले jp nadda किस हवा में है। शिवसेना ने ही भाजपा को 25 सालों तक अपने कंधे पर घुमाया। शिवसेना ने कहा कि आप बाला साहेब ठाकरे के नाम पर ही आज महाराष्ट्र में तर गए हैं। शिवसेना ने याद दिलाया कि जब पूरा विश्व मोदी के विरोध में खड़ा था तो तब हिंदुत्व के लिए सिर्फ बाला साहेब ठाकरे ही नरेंद्र मोदी के साथ थे और बचाव में थे। शिवसेना का कहना है कि नड्डा तानाशाही की भाषा बोल रहे हैं। सामना में शिवसेना ने कहा है कि एक समय कांग्रेस को भी ऐसा ही लगता था कि देश में हम सिर्फ हम ही रहेंगे, लेकिन आज क्या स्थिति है। कांग्रेस को हराकर बीजेपी सत्ता में आई। शिवसेना ने पूछा कि आज जनता पार्टी कहाँ है। भाजपा भी सूखे पत्तों की तरह उड़ गई थी, लेकिन राजनीति में लोगों को मन कब बदल जाए उसका भरोसा नहीं है। बीजेपी लगातार चुनाव जीत रही है, इसका यह अर्थ नहीं कि मुकाबले में कोई बचा नहीं है। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिएगा NEXT9news के साथ। और आपको हमारी ये खबर कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।